मेरे परिवार जनो, MP का विकास भो लोग नहीं कर सकते, जिनके पास ना तो कोई नई सोच है, न विकास का रोड मैप है. इन लोगों का सिर्फ एक ही काम है, देश की प्रगती से नफरात, भारत की योजनाओं से नफरात, अपनी नफरत में ये देश की उप्लब्दियों को भी भूल जाते हैं. आज आप देखिए, पूरी दुनिया भारत का गवरवगान कर रही है. दुनिया में भारत का डंका बज रहा है कि नी बज रहा है? बज रहा है कि नी बज रहा है? आज दुनिया को भारत में अपना भविश्य दिखता है लेकिन जो राज नीती में उल्जे हुए है कुर्सी के सिवा जिनको कुछ नजर नहीं आते उन्हें आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका भजना भी अच्छा नहीं लगता है भारत सोचिये दोस्तों नव वर्षों में दस्वे नंबर से पांच्वे नंबर की आर्थीक ताकत बन गया है लेकिन ये विकास विरोधी लोग ये सिद्ध करने में जुटे हैं कि ऐसा हुआ ही नहीं है मोदी ने गरंटी दी है कि अगले कारकाल में भारत दुनिया की टॉप तीन इकोनोमी में एक नाम हमारे हिंदुस्तान का होगा कि इससे भी कि सत्ता भूखे कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है कि मेरे परिवार जनो विकास विरोधी लोगों को देश ने छेट दसक दिये थे साट साल कोई कम समय नहीं होता है अगर नव साल में इतना काम हो सकता है तो साट साल में कितना हो सकता था उनके पास भी मौका था वो नहीं कर पाए ये उनकी नाकामी है वो तब भी गरीबों की भावनाओं से खेलते थे आज भी वही खेल खेल रहे हैं वो तब भी जात पात के नाम पर समाज को बाणते थे आज भी वही पाप कर रहे हैं वो तब भी आकंट्ल प्रस्टाचार में डुबे रहते थे और आज तो वो एक थे बढ़करे गोर प्रस्टाचारी हो गये हैं वो तब भी सिर्फ पर सिर्फ एक परिवार का गवरवगान करते थे आज भी वो ही करने में वो अपना भविश्य देखते हैं इसलिए उनको देश का गवरवगान पसंद नहीं आता